भारत की जीडीपी अमेरिका और अन्य देशों की तुलना में तेजी से बढ़ रही है। वित्त मंत्रालय के मुताबिक 2023 से 2024 की पहली छमाही में भारत की जीडीपी 7.7 प्रतिशत बढ़ी। ये 2022 से 2023 की पहली छमाही में 9.5 प्रतिशत से कम है। भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ रही है। अब इसका लोहा रेटिंग एजेंसियां भी मान रही हैं। नए साल में भारत के लिए अब एक और अच्छी खबर आई है। भारत और ओमान जनवरी 2024 में मुक्त व्यापार समझौते एफटीए पर हस्ताक्षर कर सकते हैं। दोनों देश प्रस्तावित व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते सीईपीए के अधिकांश पाठ पर पहले ही सहमत हो चुके हैं। भारत और ओमान के बीच मजबूत आर्थिक और वाणिज्यिक संबंध हैं। 2021 से 2022 में दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार 9.988 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया। एफटीए दो या दो से अधिक देशों के बीच एक समझौता है जो व्यापार बाधाओं को दूर करता है और उनके बीच व्यापार को सुविधाजनक बनाता है। एफटीए टैरिफ और कुछ गैर टैरिफ बाधाओं को दूर करके भागीदारों को एक दूसरे के बाजारों में आसान बाजार पहुंच प्रदान करते हैं। निर्यातक बहुपक्षीय व्यापार उदारीकरण की तुलना में एफटीए को प्राथमिकता देते हैं क्योंकि उन्हें गैर एफटीए सदस्य देश के प्रतिस्पर्धियों पर तरजीही व्यवहार मिलता है। इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने बुधवार को चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी वृद्धि अनुमान को 6.2 प्रतिशत से बढ़ाकर 6.7 फीसदी कर दिया है। एजेंसी ने इसके लिए मजबूत अर्थव्यवस्था, लगातार हो रहे विकास और एक नए निजी कॉरपोरेट कैपिटल एक्सपेंडिचर की संभावना का हवाला दिया है। रेटिंग एजेंसी ने वृद्धि अनुमान को प्रभावित करने वाले जोखिमों के रूप में ग्लोबल लेवल पर अस्थिर स्थिति के अलावा कमजोर वैश्विक वृद्धि और कारोबार को चिन्हित किया है। इंडिया रेटिंग्स के प्रमुख अर्थशास्त्री सुनील कुमार सिन्हा ने कहा, ये सभी जोखिम चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी वृद्धि को 6.7 फीसदी तक सीमित रखेंगे। चालू वित्त वर्ष की पहली और दूसरी तिमाही में जीडीपी वृद्धि सालाना 7.8 प्रतिशत और 7.6 प्रतिशत रही है। इसके चालू वित्त वर्ष की शेष दो तिमाहियों में धीमी होने की संभावना है। भारतीय रिजर्व बैंक को भी शेष दो तिमाहियों में जीडीपी वृद्धि कुछ सुस्त पड़ने की आशंका है। केंद्रीय बैंक ने संभावना जताई है कि चालू वित्त वर्ष में जीडीपी वृद्धि दर सात प्रतिशत पर रहेगी। पिछले वित्त वर्ष में भारत की आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव दो प्रतिशत रही थी। इंडिया रेटिंग्स ने बयान में कहा कि उसने चालू वित्त वर्ष के लिए देश के जीडीपी वृद्धि अनुमान को पूर्ववर्ती 6.2 प्रतिशत से बढ़ाकर 6.7 प्रतिशत कर दिया है।
इसके पीछे भारतीय अर्थव्यवस्था की मजबूती, निरंतर सरकारी पूंजीगत व्यय, कॉरपोरेट्स बैंकिंग क्षेत्र में घटता कर्ज, एक नए निजी कॉरपोरेट पूंजीगत व्यय चक्र की संभावना और शेष विश्व से धन प्रेषण के साथ व्यापार और सॉफ्टवेयर सेवाओं के निर्यात में निरंतर गति बनी रहने जैसे कई कारक हैं। इंडिया रेटिंग्स ने कहा कि उपभोक्ता मांग व्यापक आधार वाली नहीं है। उपभोग वृद्धि के लिए वेतन वृद्धि महत्वपूर्ण है। इंडिया रेटिंग्स की गणना से पता चलता है कि वास्तविक मजदूरी में एक प्रतिशत की वृद्धि से वास्तविक निजी अंतिम उपभोग व्यय पीएफसीई में 1.12 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है और इसके गुणक प्रभाव से सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि में 0.64 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है।